Hello everyone, Meena ki Rasoi Mein aapaka swagat h. आज हम बनाने जा रहे हैं भरमा मिर्ची। यह बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनता है। चलो अब हम मिर्ची मसाला बनाते हैं। बस यहाँ पर हमने 1kg chilli ली है, देखिए, और अच्छे से हमने धोकर सुखा लिया है, मतलब इनसे पानी हटा दिया है। और इन मिर्चियों को बीच में से चीरा लगाएंगे, सारी बारी बारी से मिर्चियों में चीरा लगा लेंगे। और यह मिर्ची का अचार छः महीने से एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। हमने सारी मिर्चियाँ बारी बारी से चीर लिया है। आप यहाँ पर छोटी या बड़ी मिर्ची ले सकते हैं। देखिए इस तरीके से हमने काट लिया है। अब यहाँ पर हम एक मिक्सर जार लेंगे, उसके अंदर डालेंगे 2 cup कोरिएंडर सीड्स। और इन मसालों को हमने धूप में सुखाकर पीसेंगे। हम, हमने इन मसालों को कढ़ाई में सुखाने की ज़रूरत नहीं है। हाफ टे कप Ajwain, हाफ cup jeera, 1 cup saunf. अब हम इस मिक्सर जार को ढक्कन लगा देंगे और इस मसालों को हम पीस लेंगे। और इन मसालों को हम दरदरा पीसेंगे। आप चाहो तो इन मसालों को महीन भी कर सकते हैं। देखिए हमने इस तरह का दरदरा पीस लिया है। अब हम एक बाउल लेंगे, उसके अंदर हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम उसी मिक्सर जार में 1 cup saraso ले लेंगे। आप यहाँ पर पीली सरसों या राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस सरसों को भी हम दरदरा ही पीसेंगे। ये देखिए इस तरीके से पीस लिया है। और उन्हीं मसाला में हम सरसों को भी ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पर हम नमक स्वाद अनुसार लेंगे, ब्लैक और वाइट दोनों ही इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर हाफ cup Haldi Powder, एक चौथाई कप धन methi dana, half tablespoon cinnamon powder, half tablespoon Hing. अब इन मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे करछी की सहायता से। यह मिर्च, मिर्ची का अचार बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनता है। इस, इस मिर्चियों को खासकर सर्दियों में बनाया जाता है। अब इस मसाले में हम हाफ cup तेल ऑयल मिक्स करेंगे।
देखिए, करछी की सहायता से हम मिक्स कर देंगे। इनमें हम तेल इसीलिए ऐड करेंगे ताकि हमारी मिर्चियों में जो हम मसाला भरेंगे ताकि वो बाहर नहीं निकले। अब हम हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब हम मिर्चियों में मसाला भरेंगे। अब मसाला इसमें कम या ज़्यादा नहीं भरना है, मीडियम साइज़ का मसाला भरना है ताकि यह मिर्ची मसाला फूले तो उसी के अंदर रहे, नहीं तो मिर्चियों के अंदर ज़्यादा मसाला भर देंगे तो मिर्चियों से मसाला बाहर निकलने लगेगा। हम बारी बारी से सारी मिर्चियों में हम मसाला भर देंगे। हमारी मिर्चियाँ भरकर तैयार हो चुकी हैं। देखिए, अब हम इन मिर्चियों को एक डब्बे में ट्रांसफ़र कर देंगे। आप यहाँ पर कांच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कांच के बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या प्लास्टिक का डब्बा जो आपको पसंद हो उस डब्बे में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब हमने सारी मिर्चियाँ इस डब्बे के अंदर ट्रांसफ़र कर दी हैं। अब हम मिर्चियों के डब्बे को ढक्कन लगाकर रख देंगे और इन मिर्चियों को हम तीन से पाँच दिन बाद देखेंगे तो हमारी मिर्चियों का मसाला फूल चुका है और नीचे थोड़ा सा बैठ गई हैं। अब हम तीन से पाँच दिन बाद इन मिर्चियों में हम तेल करेंगे। हम इतना तेल करेंगे कि मिर्चियाँ पूरा तेल से ढक जाएं। और 10 से 15 दिन बाद इन मिर्चियों को सर्व करेंगे ताकि अच्छे से यह मिर्चियाँ तेल पक जाएगा मिर्चियों के अंदर का। फिर हम 10 से 15 दिन बाद इन मिर्चियों को हम सर्व करेंगे। हमारी मिर्चियों के तेल को 10 से 15 दिन हो चुके हैं, ये देखिए। अब हम एक यहाँ पर हम ये कांच का बर्तन ले लेंगे, उसके अंदर हम सर्व करने के लिए निकाल लेंगे। आप यहाँ पर कोई सा भी कंटेनर, छोटा बड़ा बाउल किसी में भी निकाल सकते हैं। देखिए, बहुत टेस्टी लगती हैं अचार की मिर्चियाँ, दिखने में भी बहुत सुंदर लग रही हैं। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और मेरे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है।
ये देखिए, हमने सर्व करके रख दिया है। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि आपको मिर्ची का अचार कैसा लगा। Bye bye.